बड़ी अपडेट बड़ी जानकारी मुगलशारा से निकल कर सामने आ रही है जहां पर यह बताया जा रहा है कि एक बुलैरो गाड़ी जिसके अंदर तकरीबन आठ लोग सवार थे और वो बुलैरो गाड़ी जो है वो हादसे का शिकार हुई है जी है यह बड़ी जानकारी बड़ी अपडेट में सीधा आप तक पहुंजाना चाहूं कि यह पुनार के मकाम पे हादसे का शिकार हुई और जिराय के मदाभी कि बताया जा रहा है कि यह तकरीबन साथ साथ की बीच इस गाड़ी को जो हादसा उस समय पेशाया जब यह गाड़ी जो हो सिर्नगर की और से राज़ोरी की तरफ जा रही थी और जब यह मुगलशारा के पनार के मकाम पे पहुंची और वहां पे जो हादसे का शिकार हुई और यह बताया जा रहा है कि वहां एक बहुत बड़ी खाई में जो हो नीचे जा गिरी जिसके अंदर तकरीबन आठ लोग जो हैं वो सवा सब्सक्राइब के अंदर रेफर किया गया है और जराय के मताबी बताया जा रहा है कि इन में से एक लेडी जो हो ओन दा स्पार्ट डैड हो गी है और जिसमें से चार बच्चे जो हैं वो क्रिटिकल जखमी बताया जा रहे हैं और फॉरी जब इस चीज़ की इन्फॉमेशन जमक्षमीर पॉलिस और ट्राफिक पॉलिस टेक पहुंचे और जमक्षमीर पॉलिस और ट्राफिक पॉलिस मोका पर पहुंचे और मकामी लोगों के साथ रस्क्यू ऑप्रेशन वहां पर चलाया गया और तक्रीबन आदा गंटा जो हो रस्क्यू ऑप्रेशन चलाया गया औ और ये गाड़ी जो हुआ राजोरी की बताई जा रही है कि ये सिरनगर की और से आ रही थी राजोरी की तरफ इनको जाना था लेकिन जब ये मुगलशारा के पनाड के मकाम पर गाड़ी पहुंचे और वहां इसको जो वह हादसा पेश हुआ जिसमें तकरीबन आठ लोग जो बताया जा रहे हैं फिलाल उनको स्टिया सुर्मकोट के अंदर मुंतकल किया गया लेकिन जराई के मताबिक बताया जा रहा कि इन में से एक लेड़ी जिनकी ऑन दा स्पार्ट साड़े साथ बचे जो मुगलशारा के पनाड़ के मकाम पर पहुंची जहां पे कुछ रोज करेबन आठ लोग सवार थे और जमक्षपिर पॉलिस के साथ ट्राफिक पॉलिस और मकामी लोगों ने तकरीबन आदा गंड़ा जो रिस्क्यू उपरेशन चलाया और रिस्क्यू उपरेशन के बाद जितने भी जखमी लोग थे उनको जो हो बाहर नकालकर स्टिया सूर्म कोड के अंदर मुंतकल किया गया और जराई के मताबिक बताया लाएं कि गाड़ी के अंदर एक लेडी की दैथ हुई है और तकरीबन आठ लोग इस गाड़ी के अंदर सवार थे और यह गाड़ी जो हो पनाड के मकाम पे हदसे का शिकार हुई है मैं आपको फिर बताता चलू इस गाड़ी का नंबर जो कि रिजिस्ट्रेशन नंबर जे